C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-3, Aankadon ka Prabandhan, पृष्ठ 61, 3.1 Bhoomika. पिछली कक्षाओं में आपने विभिन्न प्रकार के आंकड़ों के साथ कार्य किया था। आपने आंकड़ों को एकत्रित करना, उनको सारणीबद्ध करना तथा उन्हें दंड आलेखों यानी बार ग्राफ्स के रूप में प्रदर्शित करना सीखा था। Aankadon ka sangrah, आलेखन और प्रस्तुतिकरण हमारे अनुभवों को संगठित करने और उनसे निष्कर्ष निकालने में हमारी सहायता करते हैं। इस अध्याय में हम इस ओर एक कदम और आगे बढ़ेंगे। आपके सम्मुख कुछ अन्य प्रकार के आंकड़े और आलेख आएंगे। आप समाचार पत्रों, पत्रिकाओं, टेलीविजन और अन्य साधनों से विभिन्न प्रकार के आंकड़ों को देख चुके हैं। आप यह भी जानते हैं कि सभी आंकड़े हमें किसी न किसी प्रकार की सूचना अवश्य देते हैं। आइए आंकड़ों के कुछ सामान्य रूपों को देखें जो आपके सम्मुख आते रहते हैं। Sarani 3.1, नगरों के तापमान 20/6/2006 को। अधिकतम, न्यूनतम। अहमदाबाद 38 degree Celsius, 29 degree Celsius. Amritsar 37 degree Celsius, 26 degree Celsius. Bengaluru 28 degree Celsius, 21 degree Celsius. Chennai 36 degree Celsius, 27 degree Celsius. Delhi 38 degree Celsius, 28 degree Celsius. Jaipur 39 degree Celsius, 29 degree Celsius. Jammu 41 degree Celsius, 26 degree Celsius. Mumbai 32 degree Celsius, 27 degree Celsius. Sarani 3.2, football विश्व कप 2006। यूक्रेन ने सऊदी अरब को हराया 4-0 से। स्पेन ने ट्यूनिशिया को हराया 3-1 से। स्विट्जरलैंड ने टोगो को हराया 2-0 से। हिंदी के एक टेस्ट में 5 विद्यार्थियों द्वारा 10 में से प्राप्त किए गए अंक हैं 4, 5, 8, 6, 7। पृष्ठ 62। Sarani 3.3, एक कक्षा में साप्ताहिक अनुपस्थिति दर्शाने वाले आंकड़े।
सोमवार तीन चिन्ह, मंगलवार एक चिन्ह, बुधवार शून्य, बृहस्पतिवार पाँच चिन्ह, शुक्रवार दो चिन्ह, शनिवार चार चिन्ह। इस Sarani में प्रदर्शित प्रत्येक चिन्ह एक बच्चे को निरूपित करता है। आंकड़ों के ये संग्रह आपको क्या बताते हैं? उदाहरणार्थ, आप यह कह सकते हैं कि 20 छह 2006 को जम्मू का अधिकतम तापमान सबसे अधिक था, Sarani तीन दशमलव एक। या हम कह सकते हैं कि बुधवार को कोई बच्चा अनुपस्थित नहीं था, Sarani तीन दशमलव तीन। क्या हम इन आंकड़ों को किसी अलग तरीके से संगठित और प्रस्तुत कर सकते हैं ताकि उनका विश्लेषण करना और उनकी व्याख्या करना बेहतर हो जाए? इस अध्याय में हम इस प्रकार के प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करने का प्रयत्न करेंगे। तीन दशमलव दो Aankadon ka sangrah. नगरों के तापमानों के बारे में आंकड़े Sarani तीन दशमलव एक हमें अनेक बातें बता सकते हैं, परंतु ये आंकड़े हमें यह नहीं बता सकते कि पूरे वर्ष में किस नगर का अधिकतम तापमान सबसे अधिक था। यह जानने के लिए हमें इन नगरों में से प्रत्येक नगर के पूरे वर्ष के दौरान रिकॉर्ड किए गए अधिकतम तापमानों से संबंधित आंकड़े इकट्ठे करने पड़ेंगे। ऐसी स्थिति में Sarani तीन दशमलव एक में दिए गए वर्ष के एक विशिष्ट दिन का तापमान चार्ट पर्याप्त नहीं है। इससे यह प्रदर्शित होता है कि शायद आंकड़ों का एक दिया हुआ संग्रह हमें उससे संबंधित एक विशिष्ट सूचना न दे पाए। इसके लिए हमें उस विशिष्ट सूचना को ध्यान में रखते हुए आंकड़ों को इकट्ठे करने की आवश्यकता है। उपरोक्त स्थिति में हमें जो विशिष्ट सूचना चाहिए थी, वह यह थी कि पूरे वर्ष के दौरान इन नगरों के अधिकतम तापमान क्या रहे, जो हमें Sarani तीन दशमलव एक से प्राप्त नहीं हो सके थे। इस प्रकार आंकड़ों को इकट्ठे करने से पहले हमें यह जानना आवश्यक है कि हम इनका उपयोग किसके लिए करेंगे। नीचे कुछ स्थितियाँ दी जा रही हैं। आप अध्ययन करना चाहते हैं Ganit में अपनी कक्षा के प्रदर्शन का, फुटबॉल या क्रिकेट में भारत के प्रदर्शन का, किसी क्षेत्र में महिला साक्षरता दर का अथवा आपके आसपास के परिवारों में पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की संख्या का।
उपरोक्त स्थितियों में आपको किस प्रकार के आंकड़ों की आवश्यकता है? जब तक आप उपयुक्त आंकड़े इकट्ठे नहीं करेंगे, आप वांछित जानकारी नहीं प्राप्त कर सकते हैं। प्रत्येक के लिए उपयुक्त आंकड़े क्या हैं? अपने मित्रों से चर्चा कीजिए और पहचानिए कि प्रत्येक स्थिति में किन आंकड़ों की आवश्यकता होगी। कुछ आंकड़ों को इकट्ठे करना सरल है और कुछ को इकट्ठे करना कठिन। पृष्ठ तिरसठ। तीन दशमलव तीन। Aankadon ka Sangathan. जब हम आंकड़ों को संग्रहित करते हैं तो हमें उन्हें रिकॉर्ड करके संगठित करना होता है। हमें इसकी क्यों आवश्यकता पड़ती है? निम्न उदाहरण पर विचार कीजिए। कक्षा अध्यापिका सुश्री नीलम यह जानना चाहती थीं कि अंग्रेज़ी में बच्चों का प्रदर्शन कैसा रहा। वह विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त अंकों को निम्नलिखित प्रकार से लिखती हैं। तेईस, पैंतीस, अड़तालीस, तीस, पच्चीस, छियालीस, तेरह, सत्ताईस, बत्तीस, अड़तीस। इस रूप में आंकड़े सरलता से समझने योग्य नहीं थे। उन्हें यह भी ज्ञात नहीं हुआ कि विद्यार्थियों के बारे में उनकी धारणाएँ उनके प्रदर्शन से मेल करती हैं या नहीं। नीलम के एक सहकर्मी ने उन आंकड़ों को निम्नलिखित रूप में इकट्ठे करने में उसकी सहायता की। Sarani तीन दशमलव चार। Sarani तीन दशमलव चार। रोल नंबर, नाम, पचास में से प्राप्त अंक। रोल नंबर, नाम, पचास में से प्राप्त अंक। एक, अजय, तेईस। दो, अरमान, पैंतीस। तीन, आशीष, अड़तालीस। चार, दीप्ति, तीस। पाँच, फैजान, पच्चीस। छः, गोविंद, छियालीस। सात, जय, तेरह। आठ, कविता, सत्ताईस। नौ, मनीषा, बत्तीस। दस, नीरज, अड़तीस।
इस तरह नीलम यह समझ सकी कि किस छात्र ने कितने अंक प्राप्त किए, लेकिन वह कुछ और जानकारी चाहती थी। दीपिका ने उन आंकड़ों को दूसरी तरह से प्रदर्शित किया। Sarani तीन दशमलव पाँच, रोल नंबर, नाम, पचास में से प्राप्त अंक। रोल नंबर, नाम, पचास में से प्राप्त अंक। तीन, आशीष अड़तालीस, छह, गोविंद छियालीस, दस, नीरज अड़तीस, दो, अरमान पैंतीस, नौ, मनीषा बत्तीस, चार, दीप्ति तीस, आठ, कविता सत्ताईस, पाँच, फैजान पच्चीस, एक, अजय तेईस, सात, जय तेरह। अब नीलम यह जानने में समर्थ हो गई कि किसने सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है और किसको सहायता की आवश्यकता है। हमारे सामने आने वाले अनेक आंकड़े सारणीबद्ध रूप में होते हैं। हमारे स्कूल के रजिस्टर, प्रगति रिपोर्ट, अभ्यास पुस्तिकाओं में क्रमानुसार सूची, तापमान के रिकॉर्ड तथा अन्य अनेक आंकड़े सारणीबद्ध यानी टैब्यूलर रूप में होते हैं। पृष्ठ चौसठ। क्या आप कुछ और आंकड़ों के बारे में सोच सकते हैं जो सारणीबद्ध रूप में हैं? जब हम आंकड़ों को एक उपयुक्त Sarani में रख लेते हैं तो उन्हें समझना और उनकी व्याख्या करना सरल हो जाता है। प्रयास कीजिए। अपनी कक्षा के कम से कम 20 बच्चों, लड़के और लड़कियों को अलग-अलग तौलिए किलोग्राम में। प्राप्त आंकड़ों को संगठित कीजिए तथा निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयत्न कीजिए। एक, सबसे अधिक भार किसका है? दो, कौन सा भार अधिकांश बच्चों का है? तीन, आपके भार और आपके सबसे अच्छे मित्र के भार में क्या अंतर है?
तीन दशमलव चार Pratinidhi Maan. आप औसत यानी एवरेज शब्द से अवश्य ही परिचित होंगे तथा अपने दैनिक जीवन में औसत शब्द से संबंधित निम्नलिखित प्रकार के कथन अवश्य ही सुने या पढ़े होंगे। ईशा अपनी पढ़ाई पर प्रतिदिन औसतन लगभग पाँच घंटे का समय व्यतीत करती है। इस समय वर्ष का औसत तापमान 40 डिग्री सेल्सियस है। मेरी कक्षा के विद्यार्थियों की औसत आयु 12 वर्ष है। एक स्कूल की वार्षिक परीक्षा के समय विद्यार्थियों की औसत उपस्थिति अट्ठानवे प्रतिशत थी। इसी प्रकार के अनेक कथन हो सकते हैं। ऊपर दिए हुए कथनों के बारे में सोचिए। क्या आप सोचते हैं कि पहले कथन में बताया गया बच्चा प्रतिदिन ठीक पाँच घंटे पढ़ता है? अथवा क्या उस विशेष समय पर दिए हुए स्थान का तापमान सदैव 40 डिग्री रहता है? अथवा क्या उस कक्षा के प्रत्येक विद्यार्थी की आयु 12 वर्ष है? स्पष्टतः इन प्रश्नों का उत्तर है नहीं। तब ये कथन हमें क्या बताते हैं? औसत से हम समझते हैं कि ईशा प्रायः एक दिन में पाँच घंटे पढ़ती है। कुछ दिन वह इससे कम घंटे पढ़ती है और कुछ दिन इससे अधिक घंटे पढ़ती है। इसी प्रकार 40 डिग्री सेल्सियस के औसत तापमान का अर्थ है कि वर्ष के इस समय पर तापमान प्रायः 40 डिग्री सेल्सियस रहता है। कभी वह 40 डिग्री सेल्सियस से कम रहता है और कभी 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक भी रहता है। इस प्रकार हम यह अनुभव करते हैं कि औसत एक ऐसी संख्या है जो प्रेक्षणों यानी ऑब्जर्वेशंस या आंकड़ों के एक समूह की केंद्रीय प्रवृत्ति यानी सेंट्रल टेंडेंसी को निरूपित करती या दर्शाती है। क्योंकि औसत सबसे अधिक तथा सबसे कम मूल्य यानी वैल्यू के आंकड़ों के बीच में होता है, इसलिए हम कहते हैं कि औसत आंकड़ों के एक समूह की केंद्रीय प्रवृत्ति का मापक यानी मेजर है।
पृष्ठ पैंसठ। विभिन्न प्रकार के आंकड़ों की व्याख्या करने के लिए विभिन्न प्रकार के प्रतिनिधि या रिप्रेजेंटेटिव या केंद्रीय मानों यानी सेंट्रल वैल्यूज की आवश्यकता होती है। इनमें से एक Pratinidhi Maan Aankganitiya Maadhya या समांतर Maadhya यानी अरिथमेटिक मीन है। तीन दशमलव पाँच Aankganitiya Maadhya. आंकड़ों के एक समूह के लिए अधिकांशतः प्रयोग किए जाने वाला Pratinidhi Maan Aankganitiya Maadhya है। संक्षेप में इसे Maadhya यानी मीन भी कहते हैं। इसे अच्छी प्रकार से समझने के लिए आइए निम्नलिखित उदाहरण को देखें। दो बर्तनों में क्रमशः 20 लीटर और 60 लीटर दूध है। यदि दोनों बर्तनों में बराबर बराबर दूध रखा जाए तो प्रत्येक बर्तन में कितना दूध होगा? जब हम इस प्रकार का प्रश्न पूछते हैं, तब हम Aankganitiya Maadhya ज्ञात करने के लिए कहते हैं। उपरोक्त स्थिति में औसत या Aankganitiya Maadhya होगा दूध की कुल मात्रा भाग बर्तनों की संख्या बराबर 20 जमा साठ बटा दो लीटर बराबर 40 लीटर। इस प्रकार प्रत्येक बर्तन में 40 लीटर दूध होगा। औसत या Aankganitiya Maadhya यानी AM या केवल Maadhya को निम्नलिखित रूप से परिभाषित किया जाता है। Maadhya बराबर सभी प्रेक्षणों का योग भाग प्रेक्षणों की संख्या। निम्नलिखित उदाहरणों पर विचार कीजिए। उदाहरण एक, आशीष तीन क्रमागत दिनों में क्रमशः चार घंटे, पाँच घंटे और तीन घंटे पढ़ता है। उसके प्रतिदिन पढ़ने का औसत समय क्या है? हल, आशीष के पढ़ने का औसत समय होगा पढ़ाई में लगाया कुल समय भाग दिनों की संख्या जिनमें पढ़ाई की बराबर चार जमा पाँच जमा तीन बटा तीन घंटे बराबर चार घंटे प्रतिदिन। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आशीष प्रतिदिन चार घंटे के औसत से पढ़ाई करता है।
उदाहरण दो। एक बल्लेबाज ने छह पारियों यानी इनिंग्स में निम्नलिखित संख्याओं में रन बनाए। छत्तीस, पैंतीस, पचास, छियालीस, साठ, पचपन। एक पारी में उसके द्वारा बनाए गए रनों का Maadhya ज्ञात कीजिए। हल। कुल रन बराबर छत्तीस जमा पैंतीस जमा पचास जमा छियालीस जमा साठ जमा पचपन बराबर दो सौ बयासी। Maadhya ज्ञात करने के लिए हम सभी प्रेक्षणों का योग ज्ञात करके उसे प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग देते हैं। अतः इस स्थिति में Maadhya बराबर दो सौ बयासी भाग छह बराबर सैंतालीस। इस प्रकार एक पारी में उसके द्वारा बनाए गए रनों का Maadhya सैंतालीस है। पृष्ठ छियासठ। Aankganitiya Maadhya कहाँ स्थित है? प्रयास कीजिए। आप पढ़ाई में व्यतीत किए गए अपने समय यानी घंटों में का पूरे सप्ताह का औसत किस प्रकार ज्ञात करेंगे? सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। उपरोक्त उदाहरणों में दिए गए आंकड़ों पर विचार कीजिए तथा निम्नलिखित विषय में सोचिए। क्या Maadhya प्रत्येक प्रेक्षण से बड़ा है? क्या यह प्रत्येक प्रेक्षण से छोटा है? अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। इसी प्रकार का एक और उदाहरण बनाइए और इन्हीं प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आप पाएँगे कि Maadhya सबसे बड़े और सबसे छोटे प्रेक्षणों के बीच में स्थित होता है। विशिष्ट रूप में दो संख्याओं का Maadhya सदैव उनके बीच में स्थित होता है। उदाहरणार्थ, पाँच और ग्यारह का Maadhya पाँच जमा ग्यारह भाग दो बराबर आठ है, जो पाँच और ग्यारह के बीच में स्थित है। क्या आप इस अवधारणा का प्रयोग करके यह दर्शा सकते हैं कि दो भिन्नात्मक संख्याओं के बीच में जितनी चाहें उतनी भिन्नात्मक संख्याएँ ज्ञात की जा सकती हैं?
उदाहरणार्थ एक बटा दो और एक बटा चार के बीच में आपको इनका औसत मिलेगा एक बटा दो जमा एक बटा चार भाग दो बराबर तीन बटा आठ। और फिर एक बटा दो और तीन बटा आठ के बीच में इनका औसत होगा सात बटा सोलह है इत्यादि। प्रयास कीजिए। एक एक सप्ताह की अपनी नींद में व्यतीत किए गए समय, यानी घंटों में, का Maadhya ज्ञात कीजिए। दो, एक बटा दो और एक बटा तीन के बीच कम से कम पाँच संख्याएँ ज्ञात कीजिए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक मयंक कुमार। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.